मामला कानपुर दिहाद के फुकराहया कजबे का है जहां पर 702 ऐल्मोनियम फैक्टरी में असेवा गाउं का राम अफ़तार रोल मसीन चलाने का कारे करता था वहीं पर कारे करने के दौरान उसके हाथ का एक पंजा कोचल गया था साथ ही उसे कुछ अंध्रोनी चोट भी आई थी जिसके बाद फैक्टरी मालिक ने उसका उपचार अपने तरीके से करवाया था लेकिन इलाज सही तरीके से ना होने के चलते युवक की मौद हो गई जिसके बाद युवक की पत्नी ने निया की गोहार लगाते हुए भोगनीपूर कोटवाली में तहरीर दी बोगनीपूर कोटवाली इंचार्ज राम बहादूर पाल ने बताया कि मृतक की पत्नी की तहरीर पर मामलत दर्ज किया गया है साथ ही सवका पंचनावा भरकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया गया है जांच के लिए पुकराया चौकिन चार्ज महेंदर पटेल को आदेश दिये गया है मेरी बात करने तो क्या दिक्कत किसे बात करने थाए अपको बहुत बड़ी कज़ाओ अपने बारे में बताएंगे अपनी पोईशन रखिए क्या दिक्ता हम चाहिए आपको के लिए अक पुछके ना झाल झाल झाल